हलो है दीर फ्रेंड मैं हूँ इंध्या वराद्धा चला मैं आप सबका स्वागत करती हूँ हुँ तो मेरी सुबह हो रही है चाय से अंशा सबके गेर चाय से ही सुबह होती है है नव्य की शुरुआज़ चाय से होती है तो यहां पे मैं आगई हुँ भाजी को साफ कर रही थी इसके अंदर जो भी कीरे मकौरे जो भी है और बता दूए कि हम लोग 36 गड़ से हैं तो 36 गड़ का ये famous भाजी है खटा भाजी और आमारी भाजी भी बोलते है इसको महबते भाजी भी और पसंदीदा भाजी भी बोलते है तो इसको साफ करने के बाद पानी मैं अच्छे से धोने के बाद मैं इसका पानी जो है खटा वाला जो पानी है उबाल करके अलग कर दी थी कुकर में मैंने हापे दाल चड़ाया हुआ था और साथ भी साथ मेरे चुले पे डाल और प्याज को पकाने के लिए रख देती इसके साथ में mix करके खाने में बहुत अच्छा लगता है और कुछ खटड़ वगेरा रहता है भाजी में तो वो नहीं लगता है इसलिए डाल और प्याज को मैं इसमें add कर रहा हूं प्याज समीठापन पिया जाता है मैं अलग करने के बाद में जो दाल पका हुआ है उसमें यह जो भाजी है उसको ऐट कर रहे हूं यह जो पत्यदार भाजी है जो खाने में बहुत ही स्वादिश्ट लगता है हलका हलका थोड़ा थोड़ा खटा रहता है और जो ज़्यादा खटा रहता है वो पानीश को हम अलग कर दी हैं उबाल करके तो ये जो डाल और प्याश को इसमें मैं अच्छे से मिक्स कर रहे हूं क्योंकि अच्छे से mix इसलिए कर रहे हैं ताकि यह जो भाजी है उसमें जो डाल उपर उपर ना जाएगा तो अंदर ने mix नहीं हो पाएगा तो वो फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा अच्छे तरीके से mix करने के लिए बार बार इसको लगातार चम्मच चलाना पड़ता है और यह जो भाजी है यह जल्दी बैठ जाता है मतलब कि यह कड़ाई पर चिपकने लगता है तो जल्दी से चम्मच चलाना पड़ता है चम्मच चलाना रोग दोगे तो फिर वो चिपक रेडी नहीं हुआ है ना क्योंकि ये भाजी अभी पक्का बस है तो इसको फ्राइ करना भी बांकी है पकने के लिए और मैं छोड़ दी थी और उसके बाद थोड़ा से जाड़ो बचा तो जाड़ो भी लगा ली थी साथ साथ में और ये लशून और मिर्च का मैं तोड़के रग दी थी मिर्च वगरा सब और ये हम तड़का लगाने के लिए भाजी को अलग से बरतन में खाली कर दिये हैं खाली करने के बाद जो कड़ाई है वो अच्छे से धोके फिर से चुले पे चड़ा दिया गया है उसमें तेल डाल दिया गया है लसुन और मीच का तड़का भी लगा दिया गया है और ये अब एड़ हुआ है इसमें प्याज और प्याज और लसुन जब तक अच्छे से लाल लाल होते तक फ्राई ना हो तब तक कि इसमें क्या होता है अच्छा सवाद नहीं आता है अगर हम ऐसे अभी डाल देते ना तो वह सवाद नहीं आता तो उसको लाल होने देना है और यहां पर मैं फ्राई नहीं कर रहे हैं दोस्तों मुझे मेरी साजो मा के हाथ का जो तड़क हो गया और जश्ट हमने ठकन बंद कर दिया ठकन बंद करने के बाद थोड़े दिरबाद खुलके हम इसको फिर से मिक्स कर रहे हैं सभी को एक बार फिर से चम्मा चला दे रहे हैं यह भाजी जो है महां फेमस भाजी है छेतिसगण का खाने में थोड़ा सा खटा खटा लगता है अच्छा लगता है और मेरे च्याद से चेतिस गड़ में ऐसा सयद ही कोई व्यक्ति होगा जिसको यह भाजी पसंद नहीं आता होगा सभी का बनाने का तरीका है वो अलग रहता है कोई डाल के जैसा बना के खाता जैसा हुने प्याज पल्दb कर पसंद करता है और फिर य पोच्छा है वो लगा दे रही थी और पोच्छा हो गए कि वान जो मेरी बच्ची आ गई थी वो बड़ोसी के खर गई थी खेलने के लिए लेकर चले जाते हैं वो लोग कहलते रहते हैं तो फिर वो आ गई थी उसके बाद उसके जो सिने में है कब जम गया था सर्दी का तो कैसा लगा मेरा व्लॉग आप सब कमेंट करके जरूर बताएगा मिलती हूं नेस्ट लॉग में तब तक के लिए बाई चाहा दाल चाहा सबजी मेरा रेड़ी है आप सब भी आजाएए खाने के लिए take care, we'll see you next vlog में तब तक के लिए, bye